प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने विश्लेषण जन्म कुंडली का इस कार्यक्रम के अंतर्गत आज आपके सामने एक कुंडली लेकर के आया हूं। ये कुंडली है 26 जुलाई 2008 दोपहर में बारह बज के पांच मिनट और राजस्थान की ये कुंडली है। तुला लग्न की कुंडली बनी है। चंद्रमा जो है वो कृष्ण पक्ष के नौवीं तिथि के हैं। लग्नेश का जन्म कुंडली के दशम स्थान में बैठना ये कैसा परिणाम करेगा? चंद्रमा का सप्तम भाव में बैठना और उस पे गुरु की दृष्टि, शनि और मंगल का एकादशवें भाव में बैठना, नवांश कुंडली में बुध और चंद्रमा का एक साथ राहु के साथ बैठना, गुरु और मंगल का बारहवें। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कार्यक्रम के आरंभ में आपको मैं बताऊं, इनका पंचांग श्रावण और दक्षिणायन, इस आधार पे व्यक्ति के जीवन में भाव जो होता है वो बड़े ख्वाब देखने का बड़ा होता है। मतलब उसकी खा उसके जो स्वप्न होते हैं वो बड़े स्वप्न होते हैं। वर्षा ऋतु में जन्मे होने से दिमाग में बहुत सारे ख्याल बनते हैं, बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। शनिवार को जन्मे होने से अब जरा देखिए तो इनका जन्म होता है शनिवार को दोपहर में 12 बजे। एग्जैक्टली अगर देखें तो दोपहर में 12 बजे बिल्कुल ही सूर्य तपन के साथ मजबूत होते हैं और यहां वो दिग्बली हैं। तो दक्षिण दिशा में 12 बजता है, दक्षिण दिशा में उस समय सूर्य होते हैं, बलवान है। ये सूर्य को देख करके ही आप ये पता लगा सकते हैं कि व्यक्ति का जन्म कितने समय पे हुआ है। दोपहर में 12 बजे मतलब एकदम बिल्कुल सूर्य मध्य में विराजमान थे। पंचम भाव के अधिपति पंचम को देख रहे हैं, पर इस कुंडली का एक खराब ग्रह जो मारकेश है वो भी देख रहा है, जहां पत्नी के साथ कई बार व्यक्ति को मतभेद और premvivah में जाने के बाद पश्चाताप की अग्नि व्यक्ति को जलाती है। कृष्ण पक्ष के नौमी तिथि शनिवार का जन्म और शनि ही इनकी कुंडली के महान योग कारक ग्रह बनते हैं जो एकादशवें में बैठे हैं। चतुर्थ भाव के अधिपति का एकादशवें में बैठना, पंचम भाव के अधिपति का एकादशवें में बैठना, ये सप्तमेश और द्वितीयेश के साथ बैठना, तो पैतृक संपत्ति तो खूब अच्छी होती है। व्यक्ति पिता का सुख प्राप्त भी करता है, माता और पिता का सुख बढ़िया भोगता है, इसमें कोई संशय नहीं है। पर सप्तमेश का एकादशवें भाव में होना और पापग्रह होकर के बैठना, लेकिन सप्तम भाव गुरु से दृष्ट और सप्तमेश भी गुरु से दृष्ट हैं, लेकिन वो पापग्रह हैं, इस वजह से थोड़ी बहुत जो है वो व्यक्ति परेशानी में भी रहेगा। पत्नी के आगे पीछे घूमने वाला होता है और कामासक्त भी होता है, क्योंकि तुला लग्न का है और उस शुक्र के ऊपर राहु की दृष्टि उसके आ, प्रभावों की वृद्धि कर रहे हैं।
कृष्ण पक्ष के नौमी तिथि के चंद्रमा पापक होते हैं और यहाँ पे चंद्रमा सप्तम भाव में बैठे हैं। राहु से केंद्र में, केतु से केंद्र में, गुरु से दृष्ट है जो इस कुंडली के रोगेश हैं। चंद्रमा कौन है? दशम भाव के अधिपति। पिता, समाज, नौकरी और परिवार। यहाँ पे व्यक्ति को कई बार बहुत एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ती है, तब जाकर के वो सफल होता है। और व्यक्ति में एक परेशानी ये होती है कि वो लगातार मेहनत नहीं कर पाता है, कोई ना कोई अड़चन उसके काम में, उसके सामाजिक स्थितियों में, उसके स्वास्थ्य में, उसकी आमदनी में, आय में बनी रहती है। आगे बढ़ के अगर बात करूँ तो भरणी नक्षत्र, भरणी नक्षत्र वस्तुतः ये शुक्र का नक्षत्र है और शुक्र के नक्षत्र के कारण यहाँ पे शुक्र इनकी कुंडली के लग्नेश है। तो शास्त्र में बात आई कि जिस नक्षत्र में आपका जन्म हुआ, अगर उस नक्षत्र का अधिपति आपकी कुंडली का योग कारक ग्रह हो या राजयोग बनाने वाला ग्रह होता है, जैसे कि यहाँ पे शुक्र बना रहे हैं, लेकिन अगर लग्न मेष राशि का बना हो, सिंह राशि का बना हो, कुंभ का बना हो, धनु का बना हो, मिथुन का या कन्या का बना हो, तब अगर लग्नेश जन्म कुंडली के दशम भाव में बैठेंगे तो ज्यादा अच्छे परिणाम करेंगे। पर तुला लग्न के लग्नेश का दशम स्थान में बैठना उतना प्रभावी नहीं होता है। इस वजह से हमें यहाँ, और चूँकि चंद्रमा भी अब पापक हो गए हैं, राहु जो है वो जन्म कुंडली में लग्नेश को देख रहे हैं, शुक्र जो है वो हालाँकि अस्त तो नहीं है डिग्री के आधार पे, लेकिन फिर भी जो है वो स्थिति में यहाँ पे शुक्र के प्रभाव में उतनी विलक्षणता नहीं देखने को मिलेगी, वहाँ पे वो थोड़े कमजोर भी दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ भरणी नक्षत्र पे जो लोग भरणी नक्षत्र में जन्मे होते हैं उनमें शरीर में कंपन होने की स्थिति बनी होती है, वो हाइपर एक्टिव होते हैं। और कई बार भरणी नक्षत्र के जातकों में आ, अत्यंत क्रोध करने की स्थिति तो नहीं होती, लेकिन उनको बोलने कई बार नहीं आता है कि उनको कहां क्या बोलना है, और कई बार वो अहमवादी भी हो जाते हैं। इतना ही नहीं, भरणी नक्षत्र के लोगों का एक बड़ा सकारात्मक परिणाम यह होता है कि ये इनका संबंध जिनके साथ होता है, जैसे भी ये जिनके साथ मान लीजिए विवाह की स्थिति होती है, मित्रता हो, पार्टनरशिप हो, जो इनके आसपास है, जो इनसे जुड़ा है, उन लोगों का भी ये भाग्य चमका देते हैं। तो आपसे जुड़ने वाला व्यक्ति भी उसका भाग्य चमक जाएगा। दूसरा, भर देते हैं ये अपने परिवार को, अपने कुटुंब को, अपने साथी संगी को भर देते हैं, मतलब बड़ा अच्छा होता है ये धन वगैरह के मामले में ये नक्षत्र। इसके जो देवता हैं, वस्तुतः ये नक्षत्र शुक्र का है, पर इसके देवता जो हैं वो यम है। इस कारण से हमें अगर बन पड़े तो आ, ओम यमाय नमः इस मंत्र का जप व्यक्ति को करना चाहिए। और बट वृक्ष का जड़ अगर बन पड़े तो दाहिने हाथ में रविवार को बांधना चाहिए। ओम यमाय नमः इस मंत्र का कम से कम दस हजार बार जप करना चाहिए। मिष्ठा, मिष्ठान्न जिसको बोलते हैं, मीठा अन्न, खीर, मालपुआ आदि ब्राह्मण को और भगवान को भोग लगाना चाहिए।
साथ ही साथ इस कुंडली के लिए शूल योग में जन्म हुआ है, तैतल करण है, इस वजह से भी व्यक्ति को कई बार परेशानी थोड़ी बहुत होती है। क्षत्रिय वर्ण और मनुष्य गण के होने के कारण ईर्ष्या भी है, द्वेष भी है, छल है, कपट है, मोह मात्सर्य भी है, प्रमाद है, आलस्य है और महत्वाकांक्षा भी है। इन्होंने एक प्रश्न पूछा है कि जन्म कुंडली में पंडित जी, जो मेरी कुंडली में एकादशवें भाव में यहाँ शनि मंगल बैठे हैं वो कैसे हैं? ये बहुत अच्छे बैठे हैं। एकादशवें भाव में दाहक ग्रह की राशि बनी है ना, पाँच नंबर सूर्य की राशि बन गई, तो एकादशवें भाव में दाहक ग्रह की राशि का बनना अच्छा होता है। एकादशवें भाव पे गुरु जैसे शुभ ग्रह की दृष्टि का होना अच्छा होता है और एकादशवें भाव के अधिपति का बलवान होना बहुत अच्छा होता है। तो एकादशवें भाव के अधिपति दशम में बैठ गए, बलवान है, और जहाँ बैठे हैं इस भाव का अधिपति भी केंद्र में उच्चाभिलाषी हो रहा है, वृषभ राशि की तरफ वो बढ़ रहे हैं। चंद्रमा सप्तम दशम भाव के अधिपति होकर के सप्तम में केंद्र के अधिपति केंद्र में बैठ गए, दाम्पत्य अच्छा, गुरु के ऊपर से दृष्टि पड़ गई और अच्छा हो गया। शनि और मंगल का एकादशवें भाव में बैठना बहुत अच्छा है, दशम भाव इस कुंडली का बलवान है, इस कारण से इस कुंडली का चरित्र, इस कुंडली का करियर दोनों बहुत अच्छा है। और साथ ही साथ ये कुंडली बहुत आगे जाएगी रिसर्च के मामले में, करियर का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है। बुध वहाँ पाँच डिग्री के पुष्य नक्षत्र में, सूर्य वहाँ नौ डिग्री के पुष्य नक्षत्र में, तो बुध अस्त हो जाएँगे। इसका अर्थ है कि भाग्येश अस्त है, हमें धर्म को जागृत रखना है। दान, पूजा पाठ, mantrajap, ब्राह्मण की सेवा, ब्राह्मणों की आ, सेवा शुश्रूषा, माता पिता की सेवा, उनका उनकी आज्ञा का पालन, मंदिरों का दर्शन, तीर्थ क्षेत्र का दर्शन, ये नियमित रूप से होना चाहिए। गाय की सेवा, ग्रंथों की सेवा, ग्रंथों की आराधना, ये सब होना चाहिए, नहीं तो धर्म भाव कमजोर होगा। एकादशी वगैरह का व्रत भी किया जा सकता है। सर्दी बड़ी तीव्र लगी है मुझे। मंगल वहाँ बैठे हैं पूर्वा फाल्गुनी के, चंद्रमा बैठ गए भरणी के, सूर्य बैठ गए पुष्य के। अब सूर्य जिस नक्षत्र में बैठे इस नक्षत्र का अधिपति इस कुंडली का कारक है, और शनि बैठ गए हैं मघा के, तो थोड़े बहुत मघा मतलब शनि की दशा में इस कुंडली में थोड़ी बहुत परेशानी मानसिक होती है। मंगल बैठे हैं पूर्वा फाल्गुनी के, इसके कारण व्यक्ति के जीवन में व्यय थोड़ा बहुत रहता है। शुक्र और केतु आश्लेषा के बैठे हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। ये दोनों अपनी दशाओं में व्यक्ति को अनुभव देते हैं, सुख देते हैं और व्यक्ति को मर्मज्ञ बनाते हैं। सूर्य और बुध की दशा बहुत अच्छी जाएगी, इसमें कोई संशय नहीं है। व्यक्ति लाभ प्राप्त करता है, पिता को सुख देता है, माता को सुख देता है, पर उतनी मेहनत नहीं कर पाता है जितनी उसको करनी चाहिए। कम्युनिकेशन भाव में शुभ ग्रह का बैठना अच्छा नहीं होता। वहाँ पापग्रह व्यक्ति को साहसी बनाते हैं, पर वहाँ पे पापग्रह का नहीं, पर शुभ ग्रह का बैठना उतना बढ़िया नहीं होगा। इस कारण से व्यक्ति जो होता है वो ख्याली पुलाव भी कई बार ज्यादा पकाता है, उतनी मेहनत नहीं कर पाता है। हालाँकि चंद्रमा के ऊपर गुरु की दृष्टि व्यक्ति को यशस्वी बनाने के लिए काफी होगी, और चंद्रमा की दृष्टि लग्न पे, लग्नेश के ऊपर किसी शुभ ग्रह की कोई दृष्टि नहीं है, पर उनके साथ कम से कम लाभेश और लग्नेश का एक साथ दशम स्थान में बैठना कुंडली को कई गुना बल प्राप्त करने के लिए आसान कर देता है।
अभी इस कुंडली में 2030 तक बहुत अच्छा समय चल रहा है नौकरी के लिए, सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए, पद वृद्धि के लिए, लाभ के लिए, यश प्राप्त करने के लिए और करियर को ग्रोथ देने के लिए। 2030 तक इस कुंडली को कुछ भी सोचना नहीं चाहिए सिवाय कैरियर के। कुछ नहीं सोचना, ना भावन का सुख, ना गाड़ी का सुख, ना दोपहिया, ना चौपहिया, ना कुछ नहीं, ना रिश्तेदार, कुछ नहीं, कोई इष्ट मित्र नहीं, सिर्फ और सिर्फ करियर। और निद्रा को पूरी करिए, नींद खराब नहीं हो इस कुंडली की, क्योंकि राहु बैठे हैं, आपके कारण आपके माता और पिता के बीच में मतभेद ना हो, इसका ध्यान रखना चाहिए। वैसे जन्म कुंडली में पंचम भाव के अधिपति का मंगल के साथ बैठ करके पंचम भाव को और दशम स्थान में दिग्बली शुक्र के साथ, दिग्बली सूर्य के साथ शुक्र का बैठना पिता के लिए व्यक्ति बड़ा लाभकारी होता है। पिता के लिए व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होता है। समाज से, राज से, नौकरी से, प्रतिष्ठा से व्यक्ति को कोई दिक्कत नहीं होती है। इसके साथ साथ हमें अपने शरीर में आ, बहुत ही लिमिटेड भोजन की आवश्यकता है। बहुत ज्यादा नहीं, मतलब पेटू नहीं बनना है, लिमिटेड खाना है और मीठी चीजें खानी है। बहुत ज्यादा तीखा, बहुत ज्यादा खट्टा, बहुत ज्यादा नमकीन ऐसा नहीं खाना है। जितना ज्यादा हो सके फल फलाहार पे सेवन ज्यादा करें, सूखा रूखा भोजन ज्यादा करें, क्योंकि गुरु के पास बल कमजोर हो रहा है। अपने कम्युनिकेशन पे हमें और ध्यान देना है, अपने आप को और मेहनती बनाना है। navmanshkundli में लग्नेश का बारह में गुरु के साथ जाना ये भी ठीक ठाक है। सूर्य का प्रभाव जन्म कुंडली के पंचम भाव पे, पंचमेश बारह में, लग्नेश और पंचमेश का एक साथ बारह में जाना, कई बार उतना प्रेम जितना आप करते हैं दाम्पत्य में उतना प्रेम आपको सामने वाले से नहीं मिलता। navmanshkundli में यहाँ पे शुक्र बैठे हैं तो आप देंगे पूरा, प्राप्त भी होगा पर उतना नहीं, पर वो शुक्र की दशा में मिल जाएगा, अंतरदशा में, पर हमेशा वो रेगुलर एक जैसा नहीं रहता है। इसके साथ इस कुंडली में अगर मैं युति की बात करूं तो मंगल और शनि एक साथ युति में है। मंगल कौन है? जन्म कुंडली के सप्तमेश और मारक ग्रह। किसके साथ युति कर रहा है? चतुर्थ और पंचम के अधिपति के साथ। तो premvivah का योग बन गया यहाँ पे। यहाँ पे पंचम और सप्तम मतलब शुक्र और गुरु का संबंध। शुक्र और गुरु का संबंध कैसा है? शुक्र और गुरु का संबंध जो है वो जन्म कुंडली में चौथे दसवें का, यहाँ पे उतना बढ़िया नहीं बना, मतलब व्यक्ति के जीवन में premvivah सफल उतना नहीं है या उतना हावी नहीं है, ये भी कह सकते हैं, क्योंकि शुक्र के पास बल नहीं है। शुक्र बलवान यहाँ होते हैं, यहाँ नहीं बली होते। रात्रि का समय नहीं है, ये दिन का समय है, तो सूर्य बढ़िया बली हो जाए, गुरु बढ़िया बली हो जाए, बुध बढ़िया बली हो जाए, ये सब जो है वो शुक्र भी बली होते हैं, तो ये ग्रह हैं। उनका, इनका जो जन्म होता है अगर देखें आप तो भरणी नक्षत्र में 16 डिग्री के चंद्रमा गुरु से दृष्ट है, तो व्यक्ति में गुण, गण और लाभ, यशस्विता, धार्मिकता, बौद्धिकता, चरित्रवान होना और दार्शनिक होना, ये सब व्यक्ति में रहेगा। भाग्य भाव पे गुरु की दृष्टि, भाग्य भाव के अधिपति केंद्र त्रिकोण का योग बना रहे हैं, तो जरा सोच के देखिए तो लग्न और लाभ का योग, लग्न और भाग्य का योग बना, लग्न और लाभ का योग, लग्न और भाग्य का योग एक साथ, ये युति बहुत अच्छी बनेगी। यहां पे युति भी ठीक बनी है, पर कई बार वो पंचम भाव को कमजोर कर रही है, जिसमें विवाह टूटता है, होने से पहले बिखरता है, कई संबंधों में व्यक्ति जाता है, उसके मन में कई लोगों के प्रति प्रेम जागृत होता है, महत्वाकांक्षा बड़ी ऊंची होती है, इच्छा बड़ी अनंत होती है, लालची होता है और काम में उतना ही लेट भी होता है।
है ना। लग्नेश पे राहु की दृष्टि भ्रम में ले जाए, लग्न पे शनि की दृष्टि तो व्यक्ति ज्ञानी है, सहिष्णु है, धार्मिक है या कृतज्ञ भी है, पर फिर भी उसमें थोड़े बहुत विलंब होते हैं, क्योंकि वस्तुतः एकादशवें भाव पे पापग्रह का प्रभाव ज्यादा है, इस वजह से व्यक्ति की महत्वाकांक्षा ऊंची होगी, प्राप्त भी करेगा, थोड़ा विलंब शनि के कारण हो सकता है। शुभ अंक आठ रहेगा। शुभ रंग और जो भवन है इस कुंडली में पूरब दिशा, मीन मेष वृष मिथुन, तो दक्षिण दिशा के प्रवेश द्वार पे व्यक्ति का घर बहुत अच्छा रहेगा। धन कमाने के लिए आप अगर जा सकते हैं तो पश्चिम और उत्तर के कोण पे जा सकते हैं। धन कमाने के लिए दिशा ये ठीक है। एजुकेशन के लिए भी अगर बन पड़े तो आप पूरब दिशा में जा सकते हैं। इसके साथ साथ उच्च शिक्षा, भाग्य बल, संतान का बल, ये सब बहुत अच्छा है। संतति में कभी-कभी परेशानी होगी गुरु के कारण। चतुर्थ भाव में राहु बहुत अच्छे होते हैं, जिस भाव में बैठे उस भाव का अधिपति योग कारक है, राहु यहां खराब नहीं होंगे, अपनी दशा में भी वो ग्रह अच्छा परिणाम करेगा। धनिष्ठा नक्षत्र में बैठे हैं और मंगल इस कुंडली के लिए मारकेश होते हैं, इस वजह से मंगल और राहु का अंतर व्यक्ति को कष्ट देगा। राहु और मंगल का अंतर कष्ट देगा, गुरु और शनि का अंतर कष्ट देता है, शनि और मंगल का अंतर भी कई बार कष्ट देने वाला बनेगा। इस कुंडली के लिए सबसे अच्छी जो स्थिति बनी है उसके आधार पे आप चाहें तो शुक्र का रत्न ओपल या गुरु का रत्न पुखराज भी सामान्यतया पहन सकते हैं। सबसे बढ़िया ओपल रहेगा लग्न कुंडली के आधार पर भी। हालांकि बल देने के लिए तो इस कुंडली के लिए लाभेश सूर्य का रत्न भी आसानी से पहना जा सकता है। तो ये दो तीन रत्न हो गए। दिन शुक्रवार और शनिवार का अंक आठ होता है। नक्षत्र चित्रा, भरणी, धनिष्ठा, पुष्य, मघा, आश्लेषा, ज्येष्ठा और पुनर्वसु, ये नक्षत्र श्रवण किसी भी कार्य को करने के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। अष्टक वर्ग और बाकी के अन्य वर्ग चार्ट के आधार पर जो आपकी कुंडली में बात बन रही है, व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा है, मतलब ये व्यक्ति पतन की तरफ नहीं जाएगा, धन बचाएगा और धन को सही जगह पे खर्च भी करेगा। मेहनत भी है, उसे और मेंटेन करना है। अपने जन्म स्थान से दूर जाने की स्थिति ज्यादा बढ़िया रहेगी। साथ ही साथ एजुकेशन इस कुंडली का माध्यमिक शिक्षा थोड़ी बहुत बाधाओं से युक्त होगा। उच्च शिक्षा, विदेश प्रवास, विदेश में जाना, विदेश में रहना और विदेशी शिक्षा ग्रहण करना, साथ ही साथ विदेश में ट्रेनिंग लेना, ias अधिकारी बन जाना, इस तरीके आईएफएस की तैयारी करना, आईपीएस बन जाना, ये सब बहुत अच्छा है। भूमि विभाग, टैक्स डिपार्टमेंट, है ना, वन विभाग में इस तरीके की नौकरी व्यक्ति की बहुत अच्छी है। नौकरी ज्यादा अच्छी है, व्यापार कमजोर है। रिसर्च बहुत ज्यादा बढ़िया है, व्यक्ति का एनालिसिस बहुत अच्छा है, डीप थॉट बहुत अच्छा है। प्राप्त आपको लगेगा कि मैंने जितनी मेहनत की है उतना अंक मुझे नहीं मिला है, ये गुरु और यहां पे शनि मंगल के कारण होता है। हालांकि पंचमेश पंचम को देख रहे हैं तो देंगे, पर थोड़ा रुक रुक करके। अन्य वर्ग चार्ट के आधार पर और भी बातें मैं बता दूं।
तो हमें थोड़ा ध्यान जो रखना है वो, अगर मैं होरा कुंडली बताऊं तो चंद्रमा की दशा, गुरु की दशा और बुध की दशा, साथ ही साथ मंगल और सूर्य की दशा शांतिप्रद जाएगी, लेकिन परेशान करेंगे शुक्र, शनि, राहु और केतु। इनकी दशाओं में हमें कष्ट होगा, इनकी दशाओं में हमें एक्स्ट्रा एफर्ट डालने की आवश्यकता होगी। भाग्यशाली आप हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। साथ ही साथ इस कुंडली में भाग्य में कई बार आपको लगेगा कि मुझे समाज का सुख नहीं मिल रहा है, लोगों का सुख नहीं मिल रहा है। पत्नी का सुख मिलेगा, इसमें कोई संशय नहीं है। दाम्पत्य, भवन, भूमि, वाहन आदि का सुख बहुत अच्छा है इस कुंडली में, यहां से भी कोई परेशानी नहीं है। कई बार आपके पास ऐसी गाड़ी हो जाती है जिसके चर्चे गांव में और जवार में बहुत होते हैं, ये भी बात होती है। माता और पिता में माता भाव से चार घर आगे चंद्रमा गुरु से दृष्ट है, पररोगेश है, तो इस वजह से माता के सुख में परेशानी आएगी। पिता भाव के अधिपति और सूर्य से चौथे घर की स्थिति और पिता भाव दोनों एक साथ कम से कम संपर्क में है, इस वजह से पिता क्षेत्र इस कुंडली का ठीक है। सरकार का क्षेत्र बहुत अच्छा है, टेंडर लेना, सरकारी नौकरी करना, पदस्थ अधिकारी बनना, ये सब बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य में पेट इस कुंडली का परेशान रहेगा, इसके साथ आपकी कुंडली में दिनचर्या बाधित ना हो, इस पे ध्यान देना होगा। इतनी सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं। अब आपको मैं और भी चीजें समझा दूं अगर, तो इस कुंडली में ग्रह के बल के आधार पे हम एक बार और निर्णय लेते हैं। हमें इस कुंडली में जो बनी है स्थिति, इसमें लग्नेश का दशम भाव में बैठना इस लग्न के लिए उतना अच्छा नहीं होता। नवांशा के बाद दशमांशा कुंडली में लग्नेश का चतुर्थ भाव में और राहु का देखना, ये संघर्ष देते हैं। हालांकि जो स्थिति यहां बनी है, यहां कई बार व्यक्ति के कुंडली में जो चतुर्थ भाव की स्थिति बनी है मंगल की, और यहां शुक्र और शनि का प्रभाव, ये परिणाम को कई बार कमजोर करते हैं और धन कमाने के लिए थोड़ी व्यक्ति को जल, दूर चलने की आवश्यकता होती है। लक्ष्य ऊंचा है तो मेहनत ज्यादा करनी है। ias वगैरह के योग इस कुंडली में बहुत अच्छे बने हैं। चंद्रमा और गुरु का दशम स्थान को शुभ कर्तरी लगा है, भाव सुरक्षित है, उच्च के गुरु हैं, लग्न पे देख रहे हैं, लग्न इसका चतुर्थ भाव में बैठना बहुत बढ़िया है। दशमांशा इस कुंडली का बहुत सुंदर बना है। लग्न और दशम के अधिपति मंगल और सूर्य होते हैं। मंगल जन्म कुंडली में यहाँ है, सूर्य छठवें में आठवें में बैठे हैं। इस कारण से कई बार मेहनत और पराक्रम करना होगा। उस पर शनि की दृष्टि है, कई बार कमजोरी देती है। हमें सूर्य को बल देने की आवश्यकता है। चंद्रमा बहुत अच्छे हैं, इस वजह से इस कुंडली का करियर सुरक्षित है। गुरु से दृष्ट भी है, कोई पापग्रह उन्हें नहीं देख रहा है, ये एक अच्छी बात है चंद्रमा के लिए। मंगल को बल देने के लिए तीन बार हनुमान चालीसा प्रत्येक दिन स्वर में बोलना है। लाल दीपक, लाल वस्त्र, घी का दीपक जला करके। बुध को बल देने के लिए अगर हो सके तो प्रत्येक दिन गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ आवश्यक रूप से करना चाहिए। इसके साथ साथ गणेश जी को दूर्वा अर्पित करिए। अपनी वाणी पे और अपनी बुद्धि को बहुत ही कुशाग्र बनाने के लिए लगातार चीजों को पढ़ने की कोशिश करिए। कई बार आप होगा कि नहीं ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नहीं पढ़ते हैं और वही चीज परीक्षा में आ जाती है। या जिस चीज को आप सोचते हैं कि नहीं ये नहीं आएगा वो आ जाती है, या मैंने ये कंठस्थ कर लिया है ये अब नहीं आएगा, फिर वो आ जाता है। तो ये चीज जो है वो उस पर बार बार ध्यान देना होगा।
हमें अपने सेहत में और शहद का दान करना चाहिए। ये कुंडली शहद का दान करके अपने स्वास्थ्य को बढ़िया बना सकती है। शुक्र और शनि में दशाएं अच्छी जाएंगी। राहु और केतु की दशा भी सामान्यतया 50% अच्छे रहेंगे, राहु 50% कमजोर भी रहेंगे। घर में कलह का वातावरण ना बने, इसका ध्यान रखना होगा। लग्न के अधिपति का दशम में आना, धन के अधिपति का जन्म कुंडली में एकादश में लाभ योग, धनेश का धन भाव को देखना, पंचम को देखना, पंचमेश का, गुरु का लाभ भाव को और भाग्य भाव को और सप्तम भाव को देखना, हर जगह दृष्टि अच्छी है। पराक्रम भाव के अधिपति का पराक्रम में बैठना, तृतीय के बाद चतुर्थेश का जन्म कुंडली में लाभ में जाना, माता से सुख, पंचमेश का पंचम को देखना, रिकॉग्निशन मेहनत के बाद मिल जाती है। छठवें भाव के अधिपति का तीसरे में जाना, गुरु की दशा इस कुंडली के लिए परेशान कर सकती है। परेशान में स्वास्थ्य, कम्युनिकेशन, पैसे अटक जाएं, दुश्मनी हो जाए, दुश्मन से हार जाएं, कोर्ट केस कचहरी के मामले में उलझ जाएं, इस तरीके का काम होता है। पर कम्युनिकेशन पे काम अच्छा होता है, व्यक्ति की कन्विंसिंग कैपेसिटी अच्छी होती है, इस वजह से वो जीत जाता है। मतलब आपको झगड़ा नहीं करना है, सामान्यतया समझा बुझा करके सुलट लेना है। सप्तम भाव प्रभाव यहां पे मैंने बताया, ये कई बार पत्नी के साथ मतभेद और पत्नी को जिद्दी, हठी, गुस्सैल, क्रोधी और कठोर बना देते हैं। अष्टम भाव के अधिपति का लग्न में आना, ये लग्नेश हैं और सम संख्या की राशि में बैठे, इस वजह से लग्न का फल ज्यादा करेंगे। नवम भाव के अधिपति का दशम में आना, केंद्र त्रिकोण का योग बनाएगा। इस कुंडली के लिए बुध योग कारक, राजयोगों की कारक की भूमिका में आ जाते हैं। शनि, शुक्र और बुध की दशाएं इस कुंडली के लिए अच्छी रहती हैं। सूर्य की दशा भी अच्छी रहती है। गुरु और मंगल की दशा इस कुंडली के लिए परेशान करने वाली जाती है, इस वजह से परेशान होती है। शनि और मंगल का संबंध इस कुंडली के लिए परेशान करने वाला होगा, इस वजह से हमें सावधान रहना होगा। राहु की दशा में सूर्य और बुध की दशा कई बार परेशान करने वाली होती है, जहां धन, धर्म, अध्यात्म, चिंतन और मन परेशान रहता है। कई बार व्यय अधिक होता है, पत्नी के साथ मतभेद होते हैं। इस तरीके का काम राहु, शुक्र और बुध की दशा में होता है। कम्युनिकेशन गैप हो जाता है, कमजोरी मिलने लगती है। सास ससुर के साथ मतभेद अगर हो सके तो ना करिए। साथ ही साथ अगर बन पड़े तो आप अपने सास से, जो आपकी शादी हो उसमें उनको कहिए कि आप अपने, आपके दाम्पत्य में उनका हस्तक्षेप ज्यादा ना हो। ये पहले ही बता दीजिएगा कि ज्योतिषी ने ऐसा कह रखा है कि विवाह के बाद आपके दाम्पत्य में उनका ज्यादा हस्तक्षेप सही नहीं होगा और विवाह को तोड़ने का काम कर सकता है। इतनी सी बात है। विवाह करना हो तो इस कुंडली में विवाह किया जा सकता है। कर्क लग्न कर्क राशि, मेष लग्न मेष राशि, मकर लग्न मकर राशि और इसके साथ मिथुन लग्न मिथुन राशि। इस राशि के जातिकों से विवाह किया जा सकता है। पश्चिम दिशा की तरफ विवाह किया जा सकता है। तब तक के लिए और भी कुछ बता, बता देता हूं। इस कुंडली में धर्म से संबंधित कोई काम करना हो तो गुरु और शुक्र की दशा का इस्तेमाल किया जाए। एजुकेशन से संबंधित अगर कोई काम करना हो तो बुध की दशा का इस्तेमाल किया जाए। फॉर्म वगैरह भरना हो, यात्रा से संबंधित अगर कोई काम करना हो तो मंगल की दशा का इस्तेमाल किया जा सकता है। चंद्रमा की दशा का इस्तेमाल किया जाता है अंतर प्रत्यंतर सूक्ष्मांतर में। व्यक्तित्व का निर्माण, करियर को सपोर्ट करना हो, बल देना हो तो सूर्य और शुक्र की दशा का इस्तेमाल किया जा सकता है। बस आपको सिर्फ अब देखना क्या है कि दशा कौन सी चल रही है और क्या काम करना है। बस देख लिया, काम हो गया, बात खत्म। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।